ये बाहर की साइड के अंदर की साइड, बोलो जरा, हमेशा बाहर की साइड, यहां पे बाहर की साइड। देखो नॉर्मल जो है ना वो अंदर की साइड भी जाएगा और बाहर की साइड, लेकिन Electric flux में एरिया वेक्टर की डायरेक्शन या नॉर्मली भी एरिया वेक्टर की डायरेक्शन क्या होती है, हमेशा आउटवर्ड, हमेशा। देखो परपेंडिकुलर तो नीचे भी जा सकता है और ऊपर भी, लेकिन कौन सा लेंगे, हमेशा ऊपर। क्यों? Hello everyone, welcome to the class, this is me Abhishek Sahu. आज हम इस वीडियो में स्टूडेंट्स बात करने वाले हैं Electric flux की, और सिर्फ बात ही नहीं करेंगे, Electric flux पर जो क्वेश्चंस आते हैं उनको भी करेंगे, साथ साथ Gauss theorem को डिराइव करेंगे एंड Gauss theorem पर क्वेश्चन करेंगे। ये जो टॉपिक है Gauss theorem, इस पर हम एक और वीडियो करेंगे इसके जस्ट बाद, जिसमें हम Gauss theorem के सिर्फ Numerical न्यूमेरिकल्स करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो भाई इस टॉपिक से सबसे ज्यादा वेटेज है इस चैप्टर का, इसलिए हम ज्यादा से ज्यादा जो क्वेश्चन हो सकते हैं इस टॉपिक से बढ़िया से करने वाले हैं। चलिए तो आज सबसे पहले हम स्टार्ट करें पुरानी से कहानी। भाई ये हमारा लेक्चर नंबर टेंथ है, ये हमारा लेक्चर नंबर टेंथ है। इससे पहले नाइन लेक्चर्स आ चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको सभी लेक्चर सीक्वेंस से मिल जाएं with PDF notes of the session, तो आपको एक काम कर लेना है भाई, आप यूट्यूब पर तो कनेक्टेड हो ही, इसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो जाओ, जिससे आपको जो सभी वीडियोस हैं वो लाइन से मिलती रहेंगी, कोई वीडियो मिस नहीं होगी, पीडीएफ नोट्स आपको मिलते रहेंगे, सारी चीजें। तो भाई Abhishek sahu Sir Physics आप टेलीग्राम पे जाकर के सर्च कर लें तो वहां से आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो लिंक है मैंने इस टेलीग्राम चैनल की वो डिस्क्रिप्शन में दे दी है, अगर काम ना करे तो आप सर्च करके ज्वाइन कर लेना। आपने सब्सक्राइब तो कर लिया होगा, लेकिन अगर सब्सक्राइब के पास में जो बेल आइकॉन है, घंटी को प्रेस नहीं किया है, तो जरूर से उसको दबा दो ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। अगली जो जरूरी बात है वो ये है कि जो सभी लेक्चर्स होंगे वो सभी लेक्चर एक Playlist जो हमने बना दी है इस साल के लिए, फिजिक्स Phyiscs Class12 के नाम से, इसी में हम सभी वीडियोस को अपलोड करेंगे एकदम सीक्वेंस से, तो आपको इस Playlist को भी चेक कर लेना है, अदरवाइज जो आपको लेक्चर्स ना मिले तो ढूंढने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके साथ साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इन सभी वीडियोस की लिंक दे दी है सीक्वेंस से, तो आप सभी लेक्चर्स को देख सकते हैं। और हम आज की इस वीडियो में आगे बढ़ जाएंगे। हाँ, अगर आप कॉमेंट नहीं करते हो तो कॉमेंट करो, आपके कॉमेंट से मुझे पता पड़ता है कि हाँ कम से कम मेरी वीडियोज आपके काम आ रही हैं, तो कमेंट लगातार करते रहिए। चलिए तो सबसे पहले आज हम इस वीडियो में आपके इलेवेंथ क्लास का एक भ्रम तोड़ेंगे। और भ्रम क्या है कि भाई अभी तक हम ये जानते थे कि जो एरिया है, अभी तक हम ये पढ़ते थे कि एरिया क्या है, तो आपने पढ़ा था कि एरिया एक स्केलर क्वांटिटी है क्योंकि इसके पास डायरेक्शन नहीं होती। लेकिन जब हम बात करें ट्वेल्थ क्लास में जब आप आ जाते हो तो आप कुछ चीजें ऐसी भी पढ़ोगे, कुछ क्वांटिटीज जो आप इलेवेंथ में पढ़ते थे स्केलर, लेकिन ट्वेल्थ में हम उनको बोल देंगे वेक्टर। जैसे कि इस क्लास में या कहें अभी से ही एरिया को हम वेक्टर कहना स्टार्ट करेंगे। एरिया क्या है, तो हमने कहा कि भाई एरिया वेक्टर बोला बहुत बार यूज होगा। बोला सर कैसे, अभी आपको समझाते हैं। हाँ, इसके साथ साथ जब आप मैग्नेटिक फील्ड में पहुंचोगे, मतलब फोर्थ चैप्टर, तो आप लेंथ को भी वेक्टर बोलोगे। बोला सर ऐसे कैसे, लेंथ को भी वेक्टर बोल सकते हैं क्या? हाँ, जब आप करंट एलिमेंट की बात करेंगे तो I L vector लिखा करेंगे। बात समझ रहे हो? इस चैप्टर में आप एरिया के ऊपर भी वेक्टर लगा दिया करोगे। बात क्लियर हो रही है? तो आपको यहां समझना है कि वेक्टर क्वांटिटीज कौन सी होती हैं। तो बोला जिनके पास डायरेक्शन होती है उनको हम वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं वैल्यू के साथ, मतलब वो क्वांटिटी जिनके पास मैग्नीट्यूड के सा-, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी प्रोवाइड करा दी जाए तो वो क्वांटिटीज वेक्टर क्वांटिटी हो जाती हैं। तो भाई वैसे तो जो एरिया होता है उस एरिया के पास एरिया के पास सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, लेकिन डायरेक्शन नहीं होती। लेकिन अगर हम एरिया को भी डायरेक्शन प्रोवाइड करा दें तो एरिया भी एक वेक्टर क्वांटिटी बन जाता है। बोला सर एरिया को कौन सी डायरेक्शन दी जा सकती है? तो याद रखिए कि जब हम कह रहे हैं सिर्फ एरिया तो कोई बात नहीं है, ये सिंपल स्केलर है। लेकिन जब हम कहते हैं एरिया वेक्टर तो एरिया को डायरेक्शन दे दी जाती है और वो डायरेक्शन होती है नॉर्मली आउटवर्ड। क्या होती है? नॉर्मली आउटवर्ड। ठीक है, ये जरूरत क्यों पड़ती है ये भी हम डिस्कशन कर लेते हैं। लेकिन जैसे मान के चलो ये हमारे पास पैनल है, बोर्ड है, अगर ये एरिया है तो उसके पास कोई डायरेक्शन नहीं है। लेकिन अगर मैं कह दूं कि इसके साथ एक डायरेक्शन हम जोड़ दें तो ये एरिया वेक्टर बन जाएगा। बोला सर डायरेक्शन क्या होगी? तो ये देखो पैनल से बाहर की साइड अगर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दूंगा तो इस बाहर की साइड जो परपेंडिकुलर है उसको बोलते हैं एरिया वेक्टर आउटवर्ड। जैसे कि मान के चलिए कि मेरे पास, मेरे पास ये रजिस्टर है, ठीक, अब इस रजिस्टर के पास ये सरफेस है, सरफेस एरिया, और इस पर अगर मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दूंगा तो ये क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा एरिया वेक्टर या सरफेस वेक्टर। ये मेरे पास रजिस्टर है, इस साइड अगर मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दूंगा तो ये भी हो जाएगा एरिया वेक्टर। बोला सर ऐसा क्यों, एरिया को वेक्टर क्यों बनाना पड़ रहा है, ऐसी क्या जरूरत आ गई एरिया को वेक्टर बनाने की? तो उसका एक छोटा सा रीजन है। रीजन यह है कि भाई देखो क्या होता है कि जैसे फोर्स है, फोर्स है, अगर मैं दो बॉडीज पे फोर्स ऐसे लगा रहा हूं 10 न्यूटन और 10 न्यूटन, तो आप जानते हैं बॉडी आगे बढ़ जाएगी। लेकिन अगर मैं इसी फोर्स की ओरिएंटेशन को चेंज कर दूं, 10 न्यूटन यहां से और 10 न्यूटन यहां से, मतलब डायरेक्शन, तो आप देखेंगे ये बॉडी आगे नहीं बढ़ेगी। तो इसका मतलब है इस फोर्स के पास डायरेक्शन का कुछ मतलब सिद्ध हो रहा है। हाँ, इस फोर्स की डायरेक्शन को बदलने से हमारा रिजल्ट बदल रहा है, इसलिए हम बोलते हैं कि फोर्स की डायरेक्शन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इसी तरह से क्या होता है फिजिक्स में, अभी आप पढ़ेंगे कि यदि मैं किसी इलेक्-, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में एरिया को ऐसे रख रहा हूं सीधा, सरफेस को, तो आप देखेंगे कि भाई अभी तो इससे कितनी फील्ड लाइन कनेक्ट हो रही हैं, अभी इससे फील्ड लाइन कनेक्ट हो रही हैं, लेट से ये एरिया है, एरिया मतलब कोई भी शीट वगैरह, अभी इससे चार फील्ड लाइन कनेक्ट हो रही है, लेकिन अगर इसी एरिया को घुमा के ऐसा कर दूं तो आप देखेंगे कि भाई इससे अभी तो चार फील्ड लाइन कनेक्ट हो रही थी, लेकिन अभी हमने एरिया तो नहीं बदला, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इसकी डायरेक्शन बदलने से या इसका ओरिएंटेशन बदलने से इसका जो रिजल्ट है वो बदलने लगा। अभी तीन ही इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कनेक्ट हो रही हैं। अगर मैं इसको जो है ऐसे लेटा दूं तो अभी दो ही इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कनेक्ट होंगी, अगर मैं इसको सीधा लेटा दूं तो अब एक भी नहीं जो है, मतलब एक ही कनेक्ट हो रही है। तो कहने का मतलब यह है कि एरिया की अगर हम ओरिएंटेशन मतलब पोजीशन बदलते हैं या कहूं, इसके रखने का तरीका बदलते हैं तो रिजल्ट भी बदल रहा है ना। इसलिए इस कंडीशन में Electric flux वाले केस में हम क्या करते हैं, ये एरिया को वेक्टर क्वांटिटी की तरह ट्रीट करते हैं। तो अब से आपको जरूरत पड़े तो आपसे पूछा जाए कि भाई एरिया वेक्टर होता है क्या, हाँ बोला बिल्कुल होता है, अगर एरिया को हम डायरेक्शन प्रोवाइड कर दें तो। क्लियर है नाउ? तो when direction is associated with any physical quantity that is called vector quantity. Similarly direction is associated with area, then it becomes area vector. Direction of area vector is normally outward. Next, while solving electric flux problems, आगे हम बात करने वाले हैं, चलिए इस पॉइंट पर मैं आगे डिस्कशन करूंगा। नाउ तो एरिया वेक्टर पे चलो यहीं पे कर लेते हैं कि एरिया वेक्टर की इंपॉर्टेंस याद रखो कि जब भी हम Electric flux वाली प्रॉब्लम्स जिसको हम आगे पढ़ने वाले हैं हम सॉल्व करेंगे तो एंगल जो होगा वो हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में होगा। कभी भी जो एंगल है वो इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया के बीच में नहीं देखना। क्लियर है? ये चीज गलत है, हमेशा याद रखो। थीटा एंगल जो होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में होगा, कभी भी इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया के बीच में नहीं होगा। आगे हम प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन अब हम इस कहानी की शुरुआत करते हैं और अब हम पढ़ने वाले हैं Electric flux क्या होता है। तो देखो फ्लक्स का हिंदी मीनिंग क्या होता है। फ्लक्स जो है इसको आप समझ सकते हैं किसी भी तरह का फ्लो से जुड़ा जुड़ा हुआ है। हाँ, फ्लक्स का हिंदी मीनिंग आप फ्लो समझ सकते हो एक तरह से। जैसे मान के चलो Electric flux का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का फ्लो होना। चलिए, लेकिन इसका जो डेफिनेशन है या इसका जो मेजरमेंट है वो कुछ और है। तो बेसिकली जब Electric flux कहा जाता है तो आपको यह समझना है कि भाई कितनी number of electric field line किसी सरफेस से जाके एकदम नॉर्मली पास होती है। जैसे मैंने कहा Electric flux, तो आपके दिमाग में क्या आ रहा? बोला सर कुछ नहीं आ रहा। तो Electric flux का मतलब है कि कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन किसी सरफेस से एकदम परपेंडिकुलरली पास हो रही हैं।
बात समझे? जैसे यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे जा रही है, तो अगर 1000 इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इस छत से आर पार हो जाएंगी परपेंडिकुलरली, तो that 1000 will be the value of electric flux. तो बताओ जरा मुझे Electric flux क्या है? तो आपने कहा सर Electric flux कुछ भी नहीं है, Electric flux तो सिर्फ गिनती है कि कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बिल्कुल सीधे आर पार हो जाए। बात समझ में आ रही है? तो Electric flux क्या है? बोला Electric flux सर कुछ भी नहीं है, it is only the number of electric field line that passes perpendicularly और नॉर्मली थ्रू द सरफेस। बात क्लियर हुई? तो Electric flux क्या है समझ में आ गया। नाउ अभी अगर मैं आपसे कहता हूं कि मेरे पास ना एक ये शीट है, एक सरफेस है, अब इससे कितना Electric flux कनेक्ट होगा ये किस पे डिपेंड करेगा? तो पहली चीज, हम Electric flux को रिप्रेजेंट करते हैं फाई से। Electric flux को हम रिप्रेजेंट करते हैं फाई से, ठीक है, मैं इसको बोल देता हूं फाई ई। क्लियर? नाउ अभी जो Electric flux है ज्यादा है कि कम है, ये दो चीजों पे डिपेंड करता है। एक तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कितनी पास पास में, और दूसरा एक हमारी जो सरफेस एरिया है वो कितना बड़ा है, है ना। तो Electric flux जो होता है ये प्रोडक्ट है किस किस का, electric field line into surface area. Clear है? नाउ अगर सरफेस एरिया छोटू सा है, एकदम छोटा सा है, तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा, अगर सरफेस एरिया छोटा सा है तो जो फ्लक्स जो कनेक्ट होगा ये भी छोटा सा होगा, और हम इसको बोलते हैं डी फाई ई। क्लियर है? नाउ इसके बाद आप देखेंगे अगर यहां पे डीएस और ये हो गया आपके पास ई, ठीक। नाउ इलेक्ट्रिक फील्ड वही है, अगर सरफेस एरिया छोटा सा है तो फ्लक्स भी कैसा कनेक्ट होगा, छोटा सा। अब हमेशा याद रखिए, हमेशा देखो, मैं चाहूं तो सिर्फ आपको इतना ही फॉर्मूला बताऊं, लेकिन ये फॉर्मूला जरूरी क्यों है, क्योंकि छोटा फ्लक्स निकालना तो d phi is equal to E E dot मतलब ई इंटू डी एस आएगा। नाउ आगे बात करेंगे, जैसे मान के चलो कि अगर मैं आपसे कहता हूं कि मेरे पास छोटा सा फ्लक्स गिवन है और मुझे इस छोटे से फ्लक्स को बड़ा फ्लक्स बनाना है, कैसा बनाना है, बड़ा फ्लक्स, मतलब मुझे ओवरऑल सरफेस की कैलकुलेशन करनी है, तब क्या करते हैं, तो देखो ये छोटा पार्ट है, छोटे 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 सभी पार्ट्स को ऐड कर देते हैं, और फिजिक्स में ऐड करने को इंटीग्रेशन कहा जाता है। इंटीग्रेट का हिंदी मीनिंग ही होता है इकट्ठा करना, ऐड करना। तो फिजिक्स में ऐड करने को क्या कहा जाता है, इंटीग्रेशन। तो अगर मुझे ना इसका मैं इंटीग्रेशन कर दूं, डी फाई ई, इसका इंटीग्रेशन कर दूं, यहां पे भी इंटीग्रेशन साइन लगा दिया तो E इंटू डी एस, तो देखना जरा ध्यान ध्यान से देखना, तो क्या हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा डी फाई ई। देखो जरा ये इंटीग्रेशन साइन लगा है तो मैं इसको हटा दूंगा, इंटीग्रेट करने का, का मतलब क्या है कि मैंने इसको जोड़ दिया, तो जोड़ने के बाद ये हो जाएगा phi E is equal to, यहां पे भी इंटीग्रेशन साइन लगा है तो ये हो जाएगा ई इंटू डी एस। अभी देखो ये थोड़ा सा अधूरा है, ध्यान रखना ये क्या है, थोड़ा सा अधूरा है, पूरा कब होगा तो मैं आपको बताता हूं। देखो फॉर क्लोज सरफेस, अगर सरफेस कैसी है, अगर सरफेस क्लोज्ड है, फॉर क्लोज्ड सरफेस, ठीक है, this sign is taken. अगर सरफेस क्लोज है ना तो आप हमेशा ये जो क्लोज सरफेस का साइन बनाओगे, ये इंटीग्रेशन के ऊपर अगर आपने चक्कर बना दिया ना सर्कल, तो ये क्लोज सरफेस का साइन है। किसका साइन है? क्लोज सरफेस का। नाउ अभी भी ये अधूरा है। देखो ये जो फॉर्मूला है ना, बेसिकली ये वाला फॉर्मूला, ये फॉर्मूला है आपका Electric flux का, ठीक। लेकिन जैसे मान के चलो ये फॉर्मूला कब बना, ये फॉर्मूला जब बना जब ये हमारे पास एक सरफेस एरिया होगा और यहां से कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे पास हो रही होंगी, ठीक। नाउ अभी समझिए, अभी क्या होता है कि जैसे मान के चलो कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन और, और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन और मुझे ऐसा बोलना चाहिए कि सरफेस एरिया के बीच में कुछ एंगल बन रहा होगा। ऐसा बोलूं कि पहला वाला जो केस हुआ ये कुछ ऐसा हुआ कि ये सरफेस है और ये बिल्कुल सीधी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जा रही है। लेकिन केस ऐसा भी तो बन सकता है कि ये देखो ये सरफेस एरिया ये नॉर्मल है, अब इसके बाद इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इसमें से ऐसे पास हो रही है। तो जब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसी एंगल पर होती हैं तो वहां पर हम क्या करेंगे, E इंटू एस नहीं करेंगे, वहां पर हम क्या करेंगे, इस इलेक्ट्रिक फील्ड का बिल्कुल सीधा आर पार वाला कंपोनेंट लेंगे। कैसा वाला? आर पार वाला कंपोनेंट, बिल्कुल परपेंडिकुलर, क्योंकि Electric flux क्या है, उन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की मेजरमेंट है जो कि परपेंडिकुलरली पास हो रही हैं। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है किसी एंगल पे जा रही है तो हम इस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन का परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट ही कंसीडर करेंगे। तो मान, मैंने माना कि भाई ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये एरिया वेक्टर के साथ थीटा एंगल बना रही है। अब एरिया वेक्टर कहां बनता है, तो भाई देखो इस सरफेस पे अगर मैं यहां पर क्या ड्रॉ कर दूं, अगर मैं यहां पर एक नॉर्मल ड्रॉ कर दूं, नॉर्मल ड्रॉ कर देता हूं, तो मैं इसको नाम दे सकता हूं एस वेक्टर, या कई जगह आपको एस कैप भी लिखा मिल जाएगा, ठीक है ना। तो अभी देखो इसके बीच में और इसके बीच में कितना एंगल बन रहा है, अगर थीटा, तो हम इलेक्ट्रिक फील्ड को फिर रिजॉल्व करेंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड देखो ऐसे जा रही है तो इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा कॉस थीटा वाला और एक होगा साइन थीटा वाला। तो इसके दो कंपोनेंट, एक हो गया कॉस थीटा वाला, सॉरी ये देखो, सॉरी सॉरी चलिए, एक हो गया ये साइन थीटा वाला, जिस साइड एंगल बन रहा है वो हो गया कॉस थीटा वाला। तो आप ये देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है, आप क्या देखेंगे कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसके दो कंपोनेंट, साइन थीटा ऊपर है और कॉस थीटा इस सरफेस से आर पार जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमें एंगल वाले केस में, हाँ, अगर हमें एंगल वाले केस में फ्लक्स देखना है तो फिर यहां पर क्या हो जाएगा, तो आप यहां पे देखेंगे इफ, इफ आप यहां लिखेंगे theta is the angle between E vector and S vector then phi E is equal to, तो आपने देखा कि इलेक्ट्रिक फील्ड का हम कौन सा कंपोनेंट लेंगे, ई कॉस थीटा वाला। क्यों लेंगे? क्योंकि ई कॉस थीटा ही आर पार जा रहा है, परपेंडिकुलर है। बात समझ में आ रही है? तो हम हमेशा परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेंगे। तो ये हो गया E cos theta into, into में क्या है भाई, ई का, ई की जगह हमने क्या ले लिया, ई कॉस थीटा, और एस की जगह ले लिया एस। तो अभी देखिए इसको हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, phi E is equal to, देखो जरा, E into S into cos theta. आगे की अगर मैं बात करूं तो हमेशा याद रखिए कभी भी कभी भी ना A into B cos theta आ जाता है, क्या आ जाता है, कॉस थीटा। तो कॉस थीटा हटाओ हटाओ और डॉट लगाओ। याद रखो कभी भी कॉस थीटा आ जाए और उसको वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो कैसे करेंगे, कॉस थीटा हटाओ और डॉट लगाओ, ठीक। अगर साइन थीटा होता ना तो क्रॉस लगा देते, क्या लगा देते, क्रॉस। चलिए तो यहां पर जो है, यहां पर क्या करेंगे आप कि भाई phi E is equal to, ये देखो phi E is equal to, ये देखो आप इसको लिख सकते हैं कॉस थीटा हटाओगे तो E vector dot S vector आ जाएगा। क्या आ जाएगा, E vector dot S vector. Now बस इतनी सी कहानी हुई। अब देखो फाई का फॉर्मूला क्या बन गया, E vector dot S vector. अब इसके बाद आप ये कहानी स्टार्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहां पर लिख देता हूं, ये देखो तो फ्लक्स का फॉर्मूला क्या बन गया, फ्लक्स का फॉर्मूला बन गया E vector dot S vector बन गया। अब इसके बाद अगर मेरे पास छोटी सरफेस है, कैसी सरफेस, छोटी सरफेस, चलिए मैं थोड़ा सा यहां पर, यहां पर लिखूंगा फॉर स्मॉल सरफेस, यहां पर आ जाऊं मैं थोड़ा सा यहां पे, चलिए तो सबसे पहले ये हो गया ना फॉर स्मॉल सरफेस, येलो से कंटिन्यू कर लेता हूं। नाउ फॉर स्मॉल सरफेस, अगर छोटी सरफेस है तो मैं कैसे करूंगा भाई, देखो जरा, d phi E is equal to E vector dot, ये देखो एस की जगह क्या लिखूंगा, डी एस वेक्टर लिखूंगा, छोटी सरफेस तो डी एस वेक्टर और छोटा सा फ्लक्स डी फाई, और इसके बाद इंटीग्रेट कर दूंगा for close surface, for closed surface. अगर सरफेस क्लोज होगी तो इंटीग्रेशन क्या होगा, फॉर क्लोज्ड सरफेस इंटीग्रेट इंटीग्रेटिंग, अगर सरफेस क्लोज है तो डी फाई का इंटीग्रेशन करूंगा, डी फाई ई और क्लोज सरफेस का साइन लगाऊंगा, ये आ जाएगा, और यहां पे क्या लिखा जाएगा, close surface integration E vector dot DS vector. आपको पता है कि इंटीग्रेशन कब करते हैं, इंटीग्रेशन हमेशा करते हैं कब, जब हमें क्या चाहिए होता है, जब हमें चाहिए होता है डी फाई ई को बड़ा वाला कंपोनेंट, छोटे पार्ट को जब बड़ा करना होता है तब हम इंटीग्रेशन करते हैं। तो अभी मैं थोड़ा सा इसको व्हाइट उससे लिख देता हूं तो आपको ज्यादा विजिबल होगा ये क्लियरली। हाँ तो देखो इंटीग्रेट करेंगे तो यहां पे आ जाएगा d phi E is equal to E vector dot ds vector, और यहां पर इंटीग्रेशन साइन आ गया। इसके बाद अगर इंटीग्रेशन हो जाता है तो डी फाई ई का इंटीग्रेशन हो जाएगा फाई ई, और यहां पर अभी ये सॉल्व हो नहीं पाएगा जब तक वैल्यूज वगैरह नहीं होंगी, तो ये बन जाएगा E vector dot ds vector. तो यहां पर आप बढ़िया से इसको तरीके से आप इसको क्लोज करके रख लें। क्लोज करने के लिए हम यहां पर हाईलाइटर का या मार्कर का यूज कर लेंगे, ज्यादा डार्क तो नहीं है ना, ये देखिए जरा, ठीक। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा रिजल्ट हो गया। तो आप मुझे बताओ कि Electric flux का फॉर्मूला क्या बन जाएगा। Electric flux के दो फॉर्मूले हो गए, देख के बताओ, Electric flux के दो फॉर्मूले हो गए, normal E into S, E into S. इसके बाद अगर एंगल है सरफेस के, सरफेस मतलब एरिया वेक्टर और उसके बीच में एंगल बन रहा है तो फॉर्मूला क्या है, ई एस कॉस थीटा। अगर हम इसको, ये तो जो है उस फॉर्म में हो गया, वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो E vector dot S vector, clear. आगे हम बात करेंगे फाई ई, अगर इंटीग्रेशन वगैरह करना पड़े तो ऐसे बनेगा E vector dot ds vector. ये डॉट क्या बता रहा है, जब कॉस थीटा लगा होता है तो डॉट नहीं लगता, डॉट लगता है तो कॉस थीटा नहीं लगता, हमेशा याद रखेंगे, ठीक। अच्छा, इसमें एक और चीज हमेशा याद रखिए कि ए, आ, कि याद रखना कि जो Electric flux है वो हमेशा वेक्टर क्वांटिटी से जुड़ा होता है, या मैं कहूं कि फ्लक्स, देखो यहां पर एक लाइन लिखी है हमने, क्या लिखा है कि term flux implies to some kind of flow, flux is the property of any vector field. मतलब फ्लक्स हमेशा वेक्टर फील्ड से जुड़ा होता है। जैसे कि इलेक्ट्रिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है तो Electric flux वहां पर यूज होगा। मैग्नेटिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है तो वहां मैग्नेटिक फ्लक्स यूज होता है। लेकिन हमेशा याद रखो कि Electric flux एसोसिएट होता है, Electric flux रिश्ता रखता है वेक्टर क्वांटिटी से, लेकिन खुद Electric flux एक स्केलर क्वांटिटी होता है। तो Electric flux कैसी क्वांटिटी है, तो हमेशा याद रखेंगे आप कि Electric flux एक स्केलर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है। क्लियर हुआ ना? और एंगल के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है कि एंगल हमेशा किस किस के बीच में लेना है, एंगल हमेशा E vector and ds vector के बीच में लेना है, ई वेक्टर एंड डीएस के बीच में नहीं। आगे बढ़ेंगे, देखो जरा, तो यहां पर ना क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछे जा सकते हैं। जैसे मान के चलो फ्लक्स की बात करें, द लार्जेस्ट फ्लक्स। अच्छा, ये थोड़ा सा जो है Gauss theorem के बाद वाला क्वेश्चन आ गया है, तो मैं इसको यहां पर पीछे की साइड खिसका देता हूं, Gauss theorem के पीछे ना। अभी देखिए, तो क्वेश्चन हमारे पास कौन सा बन सकता है, क्वेश्चन हमारे पास ये बनेगा ना। तो देखो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इसको हम एक बार समझ लेते हैं अच्छे से, देन हम आगे बढ़ेंगे। देखिए, इस circular plane sheet of radius 10 centimetre, ये Electric flux का क्वेश्चन है, आप इसको ट्राई करें जरा। क्या लिखा हुआ है कि एक सर्कुलर प्लेन शीट है, कुछ इस तरीके से, ठीक। चलिए, ऑफ रेडियस 10 सेंटीमीटर, रेडियस कितनी है 10 सेंटीमीटर। अगर मैं इसको मीटर में कन्वर्ट करूंगा तो कितना हो जाएगा, सॉल्व या कहूं गिवन, तो रेडियस हो गई मेरे पास 10 सेंटीमीटर। अगर मैं इसको किस में कन्वर्ट करता हूं, अगर मैं इसको कन्वर्ट करता हूं आ, मीटर में, तो ये हो जाएगा सेंटी का मतलब होता है ten to the power minus two, तो सेंटी की जगह पे ten to the power minus two और मीटर की जगह पे मीटर। तो मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया रेडियस को ये मीटर में। क्लियर है, ऐसा यूनिट। नाउ अभी इसके बाद देखो आगे क्या दिया हुआ है, uniform electric field of this magnitude, that means electric field की जो वैल्यू दी हुई है ये कितनी है, देख के बताओ, five into ten to the power five newton per coulomb, ये दी हुई है इतनी। चलिए आगे बढ़ जाएंगे। Then making angle of 60 degree with field, अरे भैया बहुत सही बात, देखिए जरा, the electric flux through the sheet is, यहां पर क्या बोला है, यहां पर बोला है कि एक शीट है जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड से, क्या शीट है इलेक्ट्रिक फील्ड से 60 डिग्री बना रही है। कौन बना रहा है? शीट। लेकिन जो थीटा एंगल होता है हमारे फॉर्मूले में, जो फ्लक्स का जो फॉर्मूला है ये होता है E इंटू सरफेस एरिया, जिसको हमने S से दिखा दिया, इंटू या E S cos theta direct लिख दूं, E S cos theta. ये जो थीटा है ये एंगल है electric field vector and area vector. जबकि इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, अगर इस क्वेश्चन में ऐसे लिख देता कि the angle between this angle between normal to the plane, क्या बोलता, angle between normal to the plane, मतलब एरिया वेक्टर, नॉर्मल बोल रहा है ना, प्लेन पर नॉर्मल मतलब एरिया वेक्टर। अगर ऐसे बोलता angle between normal to the plane and electric field is 60 degree, तो मैं यहां पे थीटा की जगह बिना आंखें जो है सोचे मैं यहां पे 60 डिग्री पुट कर देता। लेकिन यहां पे क्या बोला है, angle between angle between this circular plate या angle between this circular sheet and electric field is 60 degree. तो इसका मतलब ये फ्रॉड है ना, है कि नहीं? क्योंकि हमें तो जो थीटा जो एंगल होता है ये electric field vector and S vector के बीच का होना चाहिए था। बट गिवन क्या है आपको, गिवन है E vector and S, S के बीच का एंगल दिया है, जबकि हमें वो नहीं चाहिए। इसमें दिया आपको ये वाला एंगल है, ये वाला एंगल, ये 60 डिग्री ये दिया है, ठीक है। तो अगर मैं एरिया वेक्टर ड्रॉ करूंगा, मुझे कुछ इस तरह दिखाना चाहिए, चलो ये देखो, तो हमें जो दिया हुआ है वो कुछ इस तरह से इन्होंने दे दिया। तो मेरी बात समझ में आ रही, मैं इस बात पे इतना जोर क्यों दे रहा हूं? मैं इस बात पे इतना जोर इसलिए दे रहा हूं क्योंकि बच्चे अक्सर इस तरह की गलती करते हैं। तो हमें जो इन्होंने दे दिया वो कुछ इस तरह दे दिया, ये 60 डिग्री है, ये 60 डिग्री उन्होंने दे दिया। जबकि, जबकि थीटा कौन सा माना जाएगा, ये इस पे जो ये हो गई इलेक्ट्रिक फील्ड, नाउ ये इसका 60 डिग्री बना रही है, और ये जो हो गया ये एस कैप या एस वेक्टर आप इसको बोल सकते हो, ये 30 डिग्री है क्वेश्चन में, समझ गए। तो अगर आपको प्लेन के साथ एंगल दिया हो तो एज इट इज रख दो, लेकिन अगर आपको दिया हो सरफेस के साथ एंगल, इलेक्ट्रिक फील्ड और सरफेस के साथ, तो 90 माइनस जो गिवन वैल्यू आपको वो कर देना, 90 माइनस 60 करोगे तो आंसर यहाँ पे 30 आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो, तो यहाँ पर phi E is equal to यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड की value phi in, uh, five hundred power five हो जाएगी, और एस क्या है सरफेस एरिया, तो एरिया का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई को मैं ले लेता हूं ट्वेंटी टू बाई सेवन, और आर स्क्वायर मतलब 10 का इस, इसकी वैल्यू का स्क्वायर कर दूंगा, ten into ten power minus two का होल स्क्वायर, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, और कॉस थर्टी, कॉस थर्टी कर देंगे, उसके बाद ये सॉल्व हो जाएगा। सॉल्व कर लोगे, सॉल्व कर लेंगे, नाउ देख लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं, यहां पे लगा देना बस कि भाई surface area is equal to pi R square हो जाएगा। आप इसको ए से रिप्रेजेंट करो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। नाउ तो अगर मैं यहाँ पे फाई ई की वैल्यू निकालता हूं तो ये कितनी हो जाएगी, phi E is equal to यहाँ पे देखो 5, तो 5 को तो मैंने 5 लिख दिया, चलिए ट्वेंटी टू बाय सेवन, तो फाइव इंटू ट्वेंटी टू करूंगा ना तो ये आपके पास कुछ आ जाएगा 110 अपॉन में है 7, इसके बाद यहाँ पे पाँच जीरो इंटू यहाँ पे हो जाएंगे आपके पास 100 into ten to the power minus four, और यहाँ पे हो जाएगा रूट थ्री बाय टू। चलिए हम इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे तो आप ये देखेंगे कितनी ज़ीरो हो रही हैं, ये देखो 5 ज़ीरो हैं और ये एक ऐसे हो जाएगी, तो यहाँ पे सिर्फ एक ज़ीरो बचेगी। तो अगर मैं फाई ई को सॉल्व करूंगा तो मोटा मोटा ये कितना आ जाएगा, आप देखेंगे कि भाई 110 110, कितनी ज़ीरो बच रही है ऊपर, चेक करते हैं, नीचे क्या है 11, ऊपर क्या बचा 11 टू रूट थ्री अपॉन नीचे क्या आ गया 14। चलिए और ऊपर ज़ीरो कितनी है 1 2 और ये 4, टेन टू the power four. इसके बाद आप इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करके आंसर आ जाएगा यहाँ पे phi E is equal to eleven upon fourteen करोगे ना, इलेवन अपॉन फोर्टीन, तो ये आपका पॉइंट लगा दो और उसके बाद एक ज़ीरो लगा दो, फोर्टीन सेवन जा नाइन्टी एट और फोर्टीन, हाँ फोर्टीन सेवन जा नाइन्टी एट में चला जाएगा, ये बच जाएगा, तो फोर सेवन पॉइंट अप्रॉक्स इतना चला जाएगा, तो zero point seven eight into root three into ten to the power फोर, रूट थ्री की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन फोर, ठीक है ना। तो ये वैल्यू चलो मैं यहां तक रख देता हूं और इसकी यूनिट जो हो जाएगी ये हो जाएगी, अब तो सॉल्व कर लोगे ना इसका, एस इंटू कर देना, रूट थ्री की वैल्यू पुट कर देना, तो फाई ई की जो वैल्यू हो जाएगी ये हो जाएगी आपके पास इतनी। और इसके बाद इसकी यूनिट क्या होती है, newton, newton per coulomb into metre square, newton per coulomb into metre square, newton per coulomb into metre square. क्यों? क्योंकि फाई ई जो होता है ये होता है electric field into surface area. Electric field की यूनिट होती है न्यूटन पर कूलाम, और सरफेस एरिया क्या होता है, सरफेस एरिया होता है हमारे पास मीटर स्क्वायर। क्लियर है नाउ? तो फ्लक्स की यूनिट क्या हो गई, ये phi E into newton is equal newton per coulomb into metre square. कुछ समझ में आया? नाउ आगे बढ़ जाएं, चलिए अभी हम आ जाएंगे Gauss theorem पर। अब याद रखिए मैंने आपसे पहले भी कहा था, अभी भी कह रहा हूं, Gauss theorem इस चैप्टर का सबसे ज्यादा वेटेज वाला पोर्शन है, तो इसमें से Numerical आपके एग्जाम में भर भर के आएंगे और हम भी इस पर एक वीडियो और करेंगे, तो उसको देखना ना भूलिएगा। इस वीडियो में हम बेसिक Numerical जो कॉन्सेप्ट को खिला देने वाले होंगे हम उनको करने वाले हैं, ठीक है ना। और वो Numerical भी करेंगे जो पांच पांच नंबर में सीबीएसई ने पूछे हुए हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम ये जानने वाले हैं Gauss theorem क्या होती है, इसको हम प्रूफ करेंगे, देन हम इस पर क्वेश्चन करेंगे। क्लियर नाउ? तो अभी देखो बेसिकली अगर मैं आपसे कहता हूं कि मेरे पास एक, एक क्लोज सरफेस है, ठीक, चलिए ये मेरे पास एक क्लोज सरफेस हो गई और इस सरफेस के अंदर चार्ज रखा हुआ है। लेट से मैंने इस सरफेस के अंदर एक चार्ज रख दिया, पॉजिटिव चार्ज। क्लियर नाउ? अभी अगर मैं कहता हूं चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बनेगी, बिल्कुल बनेगी सर, ठीक है। ये मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बना दी, ऐसे ही जाएंगी? हाँ सर ऐसे ही जाएंगी। अब आप मुझे ये बताओ कि अगर चार्ज है तो चार्ज है तो बनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ये बाहर निकली तो इस क्लोज्ड बॉडी से, क्लोज सरफेस से जाकर के टकराई, मतलब इससे परपेंडिकुलरली पास हुई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इलेक्ट्रिक चार्ज है जिसके कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बनी, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन इस क्लोज सरफेस से पास हो रही है तो Electric flux बन रहा है। That means electric charge he electric flux के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो Gauss theorem हमें यही बताती है कि यदि किसी बॉडी के अंदर या किसी क्लोज सरफेस के अंदर चार्ज क्यू प्रेजेंट है या कोई भी चार्ज प्रेजेंट है तो उस चार्ज के कारण किसी क्लोज सरफेस से कितना Electric flux बनेगा। बात समझ में आई? Gauss theorem देखो, चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड बनती है, इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण Electric flux बनता है। तो बेसिकली Electric flux और इलेक्ट्रिक चार्ज डायरेक्टली कनेक्टेड एक दूसरे के साथ। तो Gauss theorem हमें यही बताती है कि इलेक्ट्रिक चार्ज किसी किसी सरफेस के अंदर इतना चार्ज है तो उतने चार्ज से कितना Electric flux लिंक होगा, कितना Electric flux बनेगा। क्लियर है नाउ? स्टेटमेंट को पढ़ लें। चलिए, तो स्टेटमेंट में कहा है कि according to Gauss theorem the total electric flux linked to a closed surface is equal to 1 upon epsilon naught times the net charge present inside the surface। मतलब इस सरफेस के अंदर जो भी नेट चार्ज प्रेजेंट होगा नेट चार्ज का मतलब है कि प्लस फाइव कूलाम और माइनस फोर कूलाम दोनों इकट्ठे रखे हैं तो नेट चार्ज प्लस क्यू या एक कूलाम बचेगा। काटा पीटी करने के बाद जो बचता है उसको हम नेट चार्ज बोलते हैं। हाँ, तो Gauss theorem कहती है कि किसी सरफेस के अंदर कितना नेट चार्ज प्रेजेंट है उसका one upon epsilon naught times जो फ्लक्स है वो कनेक्ट होगा। एप्सिलॉन नॉट आप समझते ही हो कि भाई हर मीडियम की कुछ परमिटिविटी होती है, है कि नहीं? तो जैसे ये चार्ज यहां रखा है क्यू, तो फ्लक्स तो क्यू ही बनना चाहिए था, लेकिन ये फ्लक्स क्यू ना बनते हुए ये बनेगा one upon epsilon naught into Q naught, क्योंकि ये जो मीडियम इसके अंदर होगा ये अपना टैक्स कट कर लेगा, है कि नहीं? तो जो फ्लक्स होगा उसकी वैल्यू उसमें वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट का इंटू हो जाएगा। तो ये कहती है हमसे Gauss theorem. तो Gauss theorem के हिसाब से अगर हम देखें, तो स्टेटमेंट के हिसाब से अगर हम देखें तो भाई देखो यहां पर जो फाई ई है ये क्या हो गया, ये हो गया आपके पास Q अपॉन एप्सिलॉन नॉट हो गया, वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट का इंटू क्यू से कर दिया, ये हो गया क्यू। हमेशा याद रखो ये क्यू कौन सा है, ये क्यू है वो चार्ज जो सरफेस के अंदर है। हमेशा याद रखो कि Gauss theorem में इलेक्ट्रिक फील्ड तो कहीं की भी कंसीडर करी जा सकती है, अंदर वाली भी और बाहर वाली भी, ठीक, लेकिन लेकिन जो चार्ज होता है वो हमेशा अंदर वाला ही होता है। नाउ आगे बढ़ेंगे, देखो अभी तक हमने Electric flux के फॉर्मूले से ये भी पढ़ा हुआ है, क्लोज सरफेस के लिए Electric flux जो है हम उसको ऐसे भी लिख सकते हैं। देखो जरा ये पढ़ा है, ये देखो E vector dot ds vector. तो Electric flux के हमारे पास दोनों फॉर्मूले होते हैं और हम इन दोनों फॉर्मूले को आमने सामने पुट कर सकते हैं। तो भाई phi E is equal to क्या हो गया, ये हम इसको ऐसे बोल सकते हैं E vector dot ds vector close integration E vector dot ds vector is equal to Q by epsilon naught. तो भाई हमने इसको इस तरीके से लिख दिया। क्लियर हो रही है बात? ये हो गया हमारे पास Gauss theorem का स्टेटमेंट वगैरह, ये सारी चीजें। ना अभी मैं आपको यहां पर कुछ नोट पॉइंट बताता हूं, और नोट पॉइंट ये है कि Gauss theorem में, या फिर मैं सिंपल सी बात कहूं कि Electric flux, देखिए जरा, electric flux can be can be positive, negative और जीरो। Electric flux को हम पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो कुछ भी बोल सकते हैं। हमेशा याद रखो कि अगर हम, ये नॉर्मल साइन कन्वेंशन है, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आउटवर्ड जा रही है, परपेंडिकुलर लाइंस की मैं बात कर रहा हूं, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कहां जा रही है, आउटवर्ड, तो मैं फ्लक्स को पॉजिटिव ले लेता हूं। अगर इनवर्ड जा रही है तो मैं फ्लक्स को नेगेटिव ले लेता हूं। और अगर और अगर एक ही टाइम पर आउटवर्ड और इनवर्ड जा रही हैं तो मैं यहां पर को फ्लक्स जैसे मान के चलो, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर गई, ये नेगेटिव हो गई, ये बाहर निकल गई, ये पॉजिटिव हो गई। तो इस केस में, इस केस में नेट फ्लक्स कितना हो गया, नेट फ्लक्स हो गया जीरो। भाई बहुत कॉन्सेप्चुअल चीजें यहां से पूछ ली जाती हैं। देखो मैं आपको बताऊं, क्योंकि आप नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखेंगे पूछे गए तो आपको वहां से पता पड़ जाएगा कि बोला सर ऐसा होता है। हाँ, तो अभी आप ये देखो कि अगर मैं आपसे कहता हूं condition of, of flux to be zero, बोला फ्लक्स जीरो कब कब हो सकता है, फ्लक्स टू बी जीरो, बोला फ्लक्स जीरो कब कब हो सकता है, तो हमेशा याद रखिए फ्लक्स जीरो यदि चार्ज, यदि चार्ज किसी सरफेस के अंदर नहीं है, मतलब नेट चार्ज, मैं क्या बोलूं कि net charge, net charge inside surface, यदि किसी सरफेस के अंदर नेट चार्ज जीरो है तो वहां पे फ्लक्स जीरो हो जाएगा, पहली चीज। ना दूसरी चीज याद रखो, दूसरी चीज यहां पे फ्लक्स जीरो कब हो जाएगा, देखो फ्लक्स दो चीजों पर डिपेंड कर रहा है, एक तो चार्ज पे और दूसरा इलेक्ट्रिक फील्ड वगैरह पे। तो अगर किसी सरफेस के अंदर, मैं ऐसा बोलूं बेसिकली फ्लक्स के लिए आप यही कंडीशन मान के चलिए कि अगर चार्ज एनक्लोज जीरो है तो वहां पे फ्लक्स जीरो हो जाएगा, बस ये मेन कंडीशन है। हाँ, क्योंकि देखो हमेशा याद रखो कि इलेक्ट्रिक फील्ड ना, इलेक्ट्रिक फील्ड आ, कोई रिजल्ट पे नहीं आते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर से अंदर भी आ सकती है और अंदर से बाहर भी जा सकती है अगर चार्ज नहीं हुआ तो। और अगर चार्ज हुआ, ऐसे लेट से नेगेटिव चार्ज है तभी तो अंदर आएगी, और अगर नेगेटिव चार्ज अंदर आई तो ये नेगेटिव चार्ज के पास ही रह जाएगी, फिर बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं जाएगी। और अगर बाहर नहीं जाएगी तो इसके साथ कुछ फ्लक्स कनेक्ट हो गई, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर तो आ रही है लेकिन बाहर नहीं जा रही। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन, जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर आती है उतनी बाहर चली जाए तो फ्लक्स भी क्या हो जाएगा, तो फ्लक्स हो जाएगा जीरो। तो अगर नेट चार्ज एनक्लोज सरफेस के अंदर जीरो है तो फिर फ्लक्स भी हो जाता है जीरो। अभी हम प्रूव करने वाले हैं Gauss theorem को, लेकिन उससे पहले आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट या कहूंगा छोटी सी बात हमेशा ध्यान रखनी है कि गॉसियन सरफेस करके एक कॉन्सेप्ट होता है। मतलब गॉसियन सरफेस क्या होती है तो मैं आपको बता देता हूं कि देखो हमेशा जो Gauss theorem है ना वो क्लोज्ड सरफेस के लिए एप्लीकेबल होती है। किसके लिए? क्लोज्ड सरफेस के लिए। तो अगर चार्ज जो है ना ओपन रखा होगा तो Gauss theorem से हम उसकी electric field, electric flux calculate नहीं कर पाएंगे। तो चार्ज को एनक्लोज करने के लिए, कवर करने के लिए चारों ओर से एक इमेजिनरी सरफेस को हम यूज करते हैं जिसको हम बोलते हैं गॉसियन सरफेस। तो यहां पर अगर मैं छोटी सी हेडिंग बना के लिखूं गॉसियन, गॉसियन सरफेस, तो ये क्या है? Gaussian surface is the, is the imaginary surface, imaginary surface which is, which is used to enclosed charge inside it. ठीक है, ये अपने अंदर चार्ज को एनक्लोज करने के काम आती है और हमेशा ऐसी गॉसियन सरफेस लेनी है जिसमें एंगल की, इलेक्ट्रिक फील्ड की सिमेट्री हो। ऐसा नहीं कि गॉसियन सरफेस पे एक जगह पे एंगल बन रहा है 30 डिग्री और दूसरी जगह पर बन रहा है 19 डिग्री। बात समझ में आ रही है ना? तो ये कैसे सिलेक्ट करनी है? It should be selected of, it should be, uh, selected, ऐसे लिखना चाहिए अपन को, considering angle and electric field symmetry, है ना। हर पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर हो, हाँ, एंगल जो है, अ, एक जैसा हो, ऐसी हमें गॉसियन सरफेस सेलेक्ट करनी पड़ती है। अगर पॉइंट चार्ज है तो एक, अ, स्फेरिकल सरफेस से काम चल जाता है। नाउ तो अभी आप हेडिंग बना ले यहाँ पे, proof of Gauss theorem, proof of Gauss theorem. देखो बहुत सिंपल सी बात है। तो Gauss theorem को अगर प्रूव करना है तो हम ये मान लेते हैं कि भाई हमारे पास एक चार्ज होगा और मतलब एक क्लोज्ड बॉडी है और इसके अंदर चार्ज रखा हुआ है, ठीक। अब पॉजिटिव है तो यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आगे जाएगी, तो हमने कहा भाई ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन गई। अब एक बात बताओ, इलेक्ट्रिक जब हम फ्लक्स कैलकुलेट करते हैं तो एंगल किस किस के बीच में देखा जाता है? एंगल किस किस के बीच में देखा जाता है बताओ जरा। तो एंगल देखा जाता है हमेशा electric field vector and area vector. तो देखो यहां पर मैंने माना है छोटा सा एरिया होगा, देखो जहां से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन आर पार जा रही है ना, इस सरफेस को मैंने इस सरफेस के छोटे से पार्ट को मान लिया डीएस, क्या नाम, नाम दे दिया डीएस, मतलब छोटा सा एरिया। और इस डीएस पे, इस डीएस पे एक मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ऐसे 90 डिग्री, डीएस पे एक 90 डिग्री वाली लाइन बनाई, इसको क्या नाम दिया, इसको नाम दिया डीएस वेक्टर। समझ गए? तो एंगल हमेशा किस किस के बीच में लेना है, हमेशा electric field vector and DS vector, ठीक है ना। अभी देखो इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर भी ऐसे और डीएस वेक्टर भी ऐसे, दोनों सेम डायरेक्शन में, तो यहां पे थीटा कितना हो गया जीरो। नाउ चार्ज ऐसे ही रखा था और ये क्या हो गई आपकी, ये हो गई गॉसियन सरफेस जिसने इसको कवर करके रखा हुआ है। बस अभी कुछ भी नहीं करना है। नाउ तो क्या करेंगे, जब हम कहते हैं कि भाई Gauss theorem को प्रूफ करके बताओ, तो बेसिकली हमें प्रूव करना होता है phi E is equal to Q by epsilon naught. ये यहां पे लिख देते हैं टू बी टू प्रूव, नाउ देखिए जरा, अभी क्या करेंगे, बड़ी सिंपल सी बात, बोला हम जानते हैं, ऐसे स्टार्ट करोगे, वी नो दैट, हम जानते हैं, चाहे आप जानो ना लेकिन आपको लिखना जरूर है। हम जानते हैं कि भाई phi E is equal to क्या होता है, फाई इज इक्वल टू होता है close integration of E vector dot ds vector. हमेशा याद रखो, डॉट हटाते हो तो कॉस थीटा आता है, क्रॉस हटाते हो तो साइन थीटा आता है। यहां क्या लिखा है, डॉट, तो अभी देखो phi E is equal to E vector dot ds vector था, तो अभी देखो आप डॉट हटा दोगे तो आ जाएगा कॉस थीटा, तो E D S cos theta. और हमेशा याद रखो कभी cos theta sine theta tan theta साथ में लिखे हो ना तो वेक्टर वेक्टर साइन नहीं आता। चलिए आगे आगे बढ़ते हैं। देखिए जरा phi E is equal to, phi is equal to ये यहां पे देखना थीटा की वैल्यू बताओ जरा मुझे, तो थीटा की वैल्यू है ई डी एस कॉस जीरो, देख के बताओ वहां से ये है ना। Phi E is equal to ये देखो close integration E D S cos zero तो वन हो जाएगा ना। अभी देखो फाई ई इज इक्वल टू ये देखना कि इलेक्ट्रिक फील्ड, क्योंकि देखना अगर मैं यहां पे डिस्टेंस बोल देता हूं आर, तो सेंटर से हर एक पॉइंट की डिस्टेंस आर है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड हर एक पॉइंट पे सेम सेम रहेगी, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई बाहर। मैंने किस चीज का एक छोटा पार्ट लिया है, सरफेस का, तो सरफेस का छोटा पार्ट लिया, तो सरफेस को मैं बड़ा करूंगा, मतलब इसका इंटीग्रेट करूंगा। और ये जो चक्कर बना है ये बता रहा है साइक्लिक इंटीग्रेशन, या मैं कहूं क्लोज इंटीग्रेशन मुझे बोलना चाहिए ना। तो phi E is equal to यहां पे ई तो हो जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद आप ये देखो ये जो डीएस है, डीएस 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 डीएस, ये सभी छोटे छोटे पार्ट को अगर मैं कनेक्ट जोड़ दूंगा तो क्या बन जाएगा। देखो डीएस किस चीज का एक छोटा सा पार्ट है, छोटी सी मतलब बड़े से स्फीयर का एक छोटा सा पार्ट है ना डीएस। तो अगर मैं डीएस को जोड़ दूंगा तो जोड़ने के बाद क्या बन जाएगा, सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर। तो यहां पर डीएस का जो इंटीग्रेशन है वो कितना आ गया, फोर पाई आर स्क्वायर. क्यों हो गया, क्योंकि फोर पाई आर स्क्वायर होता है सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर। क्या होता है, सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर। और ये जो डीएस है वो स्फीयर का एक छोटा सा पार्ट था, इसलिए जोड़ने के बाद पूरा सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर बन गया। नाउ आगे बढ़ेंगे और देखो phi E is equal to, अगर हम बात करें इलेक्ट्रिक फील्ड तो ये पॉइंट चार्ज है, तो electric field due to point charge क्या होता है, ये होता है आपके पास one upon four pi epsilon naught Q upon R square. चलिए इनटू में क्या लिखा है, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक। अब देखिए यहां से आप देख सकते हैं कि यहां से आप देख सकते हो, अगर मैं एक बहुत छोटी सी लाइन ले लूं तो फोर पाई से फोर पाई आर स्क्वायर से आर स्क्वायर, तो यहां पे क्या बच जाएगा, यहां बच जाएगा हमारे पास फिर से, ये देखो यहां बच जाएगा हमारे पास फिर से phi E is equal to Q upon epsilon naught. और यही चीज हमको प्रूव करनी थी और हमने इसको प्रूव कर दिया, हेंस प्रूव्ड।
क्लियर है? तो यहां से हमने Gauss theorem को कर दिया प्रूफ। बताइए बात समझ में आई ना? तो इस तरह से हम Gauss theorem प्रूव कर सकते हैं। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, कुछ डाउट वगैरह है कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। हाँ, और कमेंट करा करो ताकि मुझे पता पड़ पाएगा कि भाई जिन बच्चों के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं कम से कम उनके काम की ये हो पा रही है। तो कमेंट जरूर से करें, दबा के कमेंट करें, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे पता पड़ेगा कि ये वीडियोज आपके लिए हेल्पफुल हो पा रही है। नाउ आगे बढ़ेंगे, देखिए जरा, देखिए जरा, हाँ जी भाई, तो ये क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन ये जो है ना पूछे गए क्वेश्चन है, पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपको कॉन्सेप्ट को चमकाने के लिए इन क्वेश्चन को बनाना बहुत जरूरी है। एकदम ही सिंपल सा रद्दी सा क्वेश्चन है। देखो क्या पूछा जा रहा है, the largest flux linked to which surface is linked to which surface. मान के ए बी सी डी, आप खुद से बता दो कि भाई अगर मैं कहता हूं कि ये आपके पास चार सरफेस हैं तो सबसे ज्यादा जो Electric flux है वो किससे कनेक्ट होगा? तो आपने कहा Electric flux तो जो है डिपेंड करता है, जरा आप सोच के बताओ, सोच के बताओ कि सबसे ज्यादा Electric flux किससे कनेक्ट होगा, बताओ जरा सोच के। तो क्या बोलोगे? देखना जरा, फ्लक्स का फॉर्मूला होता है phi E is equal to charge enclosed upon epsilon naught. तो बड़ी सिंपल सी बात है ना कि Electric flux पहले तो बाहर वाले चार्ज पे डिपेंड करता ही नहीं है। एक बात, किस पे डिपेंड नहीं करता? बोला बाहर वाले चार्ज से उसको मतलब ही नहीं है, क्योंकि बाहर वाले चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर जाएगी और वापस से बाहर चली जाएगी। बात समझ? तो बाहर वाले चार्ज से Electric flux नहीं बनता, सिर्फ अंदर वाले से बनता है। नाउ अभी आपको समझना है तो भाई देखो चार्ज एनक्लोज, तो इन सबके अंदर कितना नेट चार्ज एनक्लोज्ड है, इसके अंदर क्यू, इसके अंदर भी क्यू, भले ही देखो चाहे सेंटर पे रखा हो चाहे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, तभी मैंने जानबूझ के यहां पे इसके नीचे रखा है कि आप कंफ्यूज हो कि भाई देखो इसके पास में ज्यादा फ्लक्स नहीं, इसके अंदर क्यू, इसके अंदर भी क्यू। अब देखना इसके अंदर नेट चार्ज कितना है, प्लस का थ्री माइनस के टू, तो फिर भी कितना बचा, प्लस का क्यू। इसके अंदर भी कितना एनक्लोज है, प्लस का क्यू, इसके अंदर भी कितना है, प्लस का क्यू। अब यहां पे देखो, यहां पे देखो ये प्लस सिक्स माइनस फाइव, तो प्लस का क्यू अंदर है और प्लस का टू बाहर है, लेकिन बाहर वाले से हमें मतलब ही नहीं है। तो भाई हम क्या लिखेंगे, जब सबके अंदर नेट चार्ज एनक्लोज बराबर है तो फ्लक्स भी सबका कैसा होगा, बराबर होगा। तो यहां पे लिखेंगे ऑल सरफेसेस या ऑल क्लोज्ड सरफेसेस एनक्लोजेज या enclose equal net charge, so phi E will be same, same, same for all. बोलो सबके लिए जो फ्लक्स होगा वो कैसा होगा, वो सेम हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? चलिए भाई, तो आपको ये नहीं देखना कि बाहर कितना है अंदर कितना है, इससे मतलब नहीं, सिर्फ अंदर वालों से मतलब है। आगे बढ़ेंगे, ये बढ़िया क्वेश्चन है। अब देखो यहां पर दिया हुआ है, मैं यहां पर थोड़ा सा इंटीग्रेशन साइन मुझे लगाना चाहिए, और ये कुछ अगर इस तरह से दिया हुआ है कि E vector dot D S vector is equal to zero. Question में कहा जा रहा है, ये एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, ये एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, बढ़िया है, आ, तो आपको इसको समझना चाहिए अच्छे से।
देखो हालांकि मैंने इसको आपको करवा दिया है तो अब तो आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। देखो लेकिन फिर भी इस क्वेश्चन में क्या है कि if E vector dot ds vector is equal to zero, तो पहले तो ये बताओ कि E vector dot ds vector क्या बताता है। बोलो E vector dot ds vector क्या बताता है? E vector dot ds vector vector बताता है फ्लक्स। क्या बताता है? फ्लक्स। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि फ्लक्स जीरो है, क्या बोल रहा है? E vector dot ds vector क्या बताता है? फ्लक्स। तो कह रहा है कि यदि फ्लक्स जीरो है तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप खुद सोचो, पहले तो खुद से सोचा करो कि फ्लक्स जीरो कब हो सकता है। तो आंसर इज फ्लक्स जीरो जब हो सकता है, एक तो देखो मैंने आपको देखो कितने केसेस बताए, अगर आप कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ोगे तो आपको ये क्वेश्चन में दिमाग लगाना पड़ेगा। देखो बताया flux can be positive, negative और जीरो। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अंदर आ रही है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन बाहर जा रही है, तो फ्लक्स वहां पे हो जाएगा जीरो। चलिए तो आपको यहां पे समझ लेना है कि फ्लक्स जीरो कब हो रहा है। आ, तो देखो दो केस मैंने बताया, अगर चार्ज एनक्लोज जीरो है तो फ्लक्स जीरो हो जाएगा, और अगर Electric flux अंदर जा रहा है बाहर जा रहा है तब भी जीरो हो जाएगा। तो आप यहां पर देखेंगे, ये देखिए जरा, electric field line inside the surface and on it is zero. तो पहला ऑप्शन आपको ये दे रहा है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जीरो हो जाए सरफेस के अंदर या सरफेस पर तो फ्लक्स जीरो हो सकता है। तो हमने क्या पढ़ा है कि नहीं भैया नहीं, Electric flux जो है इलेक्ट्रिक फील्ड पर तो डिपेंड कर ही नहीं रहा है। बात समझो, यही घुमाने वाला क्वेश्चन दिया है, यही घुमाने वाला क्वेश्चन है, ठीक। तो ये तो हो गया गलत, ठीक। क्यों? क्योंकि Electric flux इलेक्ट्रिक फील्ड पे नहीं ही डिपेंड करेगा। दूसरी बात, electric field line inside the surface necessarily uniform. वो कह रहा है कि नहीं, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन अगर यूनिफॉर्म होंगी तो फ्लक्स जीरो हो सकता है। तो ये वाला आंसर भी हमारा गलत है, रॉन्ग आंसर। नाउ अभी देखेंगे आगे, देखो number of electric field lines entering the surface must be equal to number of electric field leaving the surface. बोला हाँ सर, ये तो अभी हमने पढ़ ही लिया है ना, तो भाई ये चीज अपनी सही हो गई। आगे देख लेते हैं, एक आध ऑप्शन सही और तो नहीं है। All charges must necessarily be outside the surface. बोला फ्लक्स और जीरो कब हो सकता है? अगर सारे के सारे चार्जेस ही सरफेस के बाहर हैं तो उसका मतलब फ्लक्स जीरो बनेगा। तो बोला ये वाला भी सही है। तो यहां पर ना एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, ये दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं, both C and D are connect. अभी क्या होगा ना, अगर आप कहीं से ढूंढ के अकेला अकेला करेक्ट, अगर आप अकेला अकेला डेरिवेशन कर लोगे तो आपको वहां पर ये क्वेश्चंस वगैरह नहीं मिलेंगे। और याद रखना, मैं आपको इतने जो है शानदार क्वेश्चन करा रहा हूं कि आप अगर लाइव क्लास में नॉर्मली पढ़ते हैं तो सारी चीजें बहुत शेड्यूल्ड फॉर्म में जो है कवर अप नहीं हो पाती हैं, इसलिए हम जो है बढ़िया तरीके से रिकॉर्डिंग लेक्चर्स को देख सकते हैं। क्लियर हो जाएगा, ये बढ़िया एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे, ये क्वेश्चन आपका तीन बार पूछा गया है, ये क्वेश्चन आपका सीबीएसई में तीन बार पूछा गया और सभी स्टेट बोर्ड्स वगैरह के लिए भी कॉन्सेप्ट को चमकाने के लिए, NEET जैसे एग्जाम्स के लिए जरूरी है। कभी कभी छोटे छोटे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। हाँ देखो, तो ये क्वेश्चन आपका एक बार जो है चार में पूछा गया, दो सौ चार में, दो हज़ार चार में, फिर एक बार जो है आठ में भी पूछा गया और आठ में, फिर एक बार चौदह में पूछा गया। तो इस तरह से ये क्वेश्चन बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाउ तो अभी देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया जा रहा है कि S1 and S2, यदि S1 और S2 आपको सॉल्व करना है ये, यदि S1 और S2, ये S1 हो गया और ये S2 हो गया, दो स्फीयर्स हैं, और S1 के अंदर अगर आप पढ़ें, S1 के अंदर Q charge है और S2 के अंदर 2Q, तो हमने रख दिया S1 के अंदर Q charge और S2 के अंदर 2Q। Clear? Now तो क्या पूछ रहा है, what is the ratio of electric flux through S1 and S2। तो ये चीज आपको निकालनी है, जरा ट्राई करो कि S1 और S2 से फ्लक्स का रेशियो कितना होगा, जरा ट्राई करो किसमें फ्लक्स ज्यादा कनेक्ट होगा किसमें कम। एक बार वीडियो को पॉज कर लो और उसके बाद ट्राई करो जरा। चलिए आगे बढ़े, देखिए जरा खुद से किया होगा तो समझो पहले कि S1, तो सबसे पहले आप ये देखिए S1 से कितना फ्लक्स कनेक्ट होगा। तो फॉर्मूला होता है charge enclosed, charge enclosed upon epsilon naught. तो S1 के अंदर कितना चार्ज है, बोला Q charge upon epsilon naught. S2 की बात करें तो S2 के अंदर कितना चार्ज है, देखो S2 ये है S2, ये है S2, ये है S2, तो S2 के अंदर ओवरऑल चार्ज कितना है, नेट चार्ज देख के बताओ, ये 2Q भी S2 के अंदर ही आ रहा है और Q भी, तो इसका मतलब है इसके अंदर जो नेट चार्ज है ये है 3Q upon epsilon naught flux. तो आप अगर यहां पर S1 और S2 का रेशियो निकालेंगे तो ये आपके पास वन इस टू थ्री आ जाएगा। तो इसका आंसर कितना है, वन इस टू थ्री। नाउ आगे क्या दिया हुआ है, तो इसका ये पार्ट वन हो गया। आगे क्या दिया हुआ है, आगे दिया हुआ है कि भाई यहां पर अगर हम देखें फ्लक्स लिख देना, देखो जरा आगे दिया हुआ है व्हाट इज द रेशियो, ये तो हमने निकाल दिया। How will the electric flux through surface S1 change? अगर, अगर if a medium of dielectric constant K is introduced in the space inside S1, तो कह रहा है कि अगर इस S1 में, इस S1 में, हम्म, चलो मैं थोड़ा मार्कर का इस्तेमाल करता हूं यहां पे, हम्म, चलिए चलो छोड़ो ही यार, देखो जरा, तो अगर मैं इसमें ना, अगर मैं इसमें कोई मीडियम फिल कर दूं और इस मीडियम की वैल्यू कितनी रख दूं, के, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट अगर मैं फिल कर दूं इसमें, आ, मतलब डायइलेक्ट्रिक मीडियम, और इसकी वैल्यू मैं रख दूं यहां पे के, तो कह रहा है कि Electric flux पे क्या ही डिफरेंस पड़ेगा। तो भाई सिंपल सी बात है कि फ्लक्स का फॉर्मूला होता है क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, और अगर कोई मीडियम फिल कर दोगे तो डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के टाइम्स जो है वो फ्लक्स डिक्रीज हो जाएगा। तो आप यहां पर क्या लिखेंगे, flux will decrease, flux will decrease के टाइम्स, क्योंकि जो डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वो इलेक्ट्रिक फील्ड को जो है कम करता है, तो Electric flux को भी ऑब्वियसली बात है कम ही करेगा। नाउ नेक्स्ट वो कह रहा है कि how will electric flux change. अभी तो आपने S1 के अंदर भरा हुआ था, वो कह रहा है कि अगर आप, आ, अगर आप जो है ना, ये देखो S2 के अंदर कहां पे, अगर आप इस जगह पे, मैं यहां पे थोड़ा सा इसको हटा देता हूं, चलिए, वो कह रहा है कि अगर आप इस जगह पे, सॉरी, अगर आप इस जगह पे डायइलेक्ट्रिक मीडियम भर देंगे तो S1 में क्या चेंज आएगा। तो पहले सिंपल सी बात समझो, बात समझो कि बाहर क्या हो रहा है इससे फ्लक्स कोई मतलब ही नहीं है, अंदर क्या हो रहा है, अंदर कौन सा मीडियम है, अंदर कितना चार्ज है, इससे मतलब है। तो यहां पर जो थर्ड वाले का आंसर हो जाएगा कि भाई no change, no change. Clear है? तीन बार पूछा गया ये क्वेश्चन। हाँ, तो बढ़िया से इसको करो तरीके से, समझ में आ रहा है? तो इस तरह से आप छोटे छोटे कॉन्सेप्ट करोगे तो बढ़िया से जो आपको मजा आ जाएगा। चलिए चलिए, तो ये जो क्वेश्चन आपको मिल रहा है, अब ये क्वेश्चन आपसे पांच नंबर में पूछा जाएगा। और इस क्वेश्चन को देखो, मैं आपको ये क्वेश्चन करा रहा हूं, ये क्वेश्चन कम से कम पांच दस मिनट लेगा, क्योंकि हम छोटी छोटी चीजों को समझेंगे और ऐसे समझेंगे कि भाई मैं आपको पचास साठ क्वेश्चन तो नहीं करा सकता, लेकिन इससे जितने क्वेश्चन आपसे बनेंगे आपकी बुक्स में, ये सारे आपसे बनने लगेंगे। क्लियर है ना सारे? ठीक, चलिए तो आज हम समझते हैं। और ये क्वेश्चन आपके सीबीएसई में पांच पांच नंबर में भी पूछ लिया जाता है, जब पूरे पूरे जो पूरे टर्म का एक साथ पेपर होता है तो। ठीक ना, तो अभी हम बात करेंगे क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, लेकिन उससे पहले लेकिन उससे पहले मैं आपसे सिर्फ एक सवाल पूछूंगा कि आप ये बताइए कि मैंने आपको सेशन के स्टार्टिंग में क्या बताया था कि what is the direction of area vector. मैंने क्या बोला था? नॉर्मली आउटवर्ड। क्या बोला था? नॉर्मली आउटवर्ड। बात समझ में आ रही है? मतलब नॉर्मली मतलब परपेंडिकुलर, लेकिन परपेंडिकुलर कहां? बाहर की साइड। परपेंडिकुलर कहां? बाहर की साइड। तो अगर मेरे पास ना एक क्लोज्ड, चलिए मान के चलो कि ये मेरे पास ना एक क्यूब मान लो, या, या मेरे पास ये बॉडी मान लो, या चलो मेरे पास आ, सामने क्लोज बॉडी रखी है, जैसे कि ये, ये बॉटल मान लो। तो अगर मेरे पास ये क्लोज लूप है या क्लोज बॉडी है, तो अगर मुझे नॉर्मल ड्रॉ करना है Electric flux के लिए, तो नॉर्मल कहां ड्रॉ करूंगा? ये बाहर की साइड कि अंदर की साइड? बोलो जरा। हमेशा बाहर की साइड, यहां पे बाहर की साइड। देखो नॉर्मल जो है ना वो अंदर की साइड भी जाएगा और बाहर की साइड, लेकिन Electric flux में एरिया वेक्टर की डायरेक्शन या नॉर्मली भी एरिया वेक्टर की डायरेक्शन क्या होती है? हमेशा आउटवर्ड। हमेशा देखो परपेंडिकुलर तो नीचे भी जा सकता है और ऊपर भी, लेकिन कौन सा लेंगे? हमेशा ऊपर। क्यों? हमेशा आउटवर्ड वाला परपेंडिकुलर लेते हैं, अंदर वाला नहीं। ये बात आप ध्यान रखेंगे, काम हो जाएगा। चलिए एक और चीज बताओ मुझे, एक और चीज बहुत जरूरी है कि भाई ये देखो, अगर मैं आपसे कहता हूं कि मेरे पास ये एक सरफेस है, हम्म, ये, ये बहुत जरूरी है, क्वेश्चन ज्यादा जरूरी है। अगर आप इस बात को ध्यान दे गए ना तो समझ लो सारे काम हो जाएंगे आपके। मैं क्वेश्चन इस वीडियो में एक ही कराऊंगा, लेकिन आप ऐसे करेंगे इसको कि आप ऐसे लगातार चार क्वेश्चन भी आपको मिल जाए अलग-अलग वैल्यूज, अलग-अलग डेटा के साथ और अलग-अलग तरीके से, तो आप सारे क्वेश्चन कर देंगे। ठीक है, एक बार प्रैक्टिस जरूर से करना है और मुझे कॉमेंट सेक्शन बता देना हो। तो अभी देखो ये सरफेस है और अगर मैंने कहा कि इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैं आपसे एंगल पूछ रहा हूं, जरा बताओ, बताओ मुझे एंगल बताइए फास्ट, क्या इसमें एंगल जीरो डिग्री है कि नाइंटी डिग्री? जो बच्चे नाइंटी डिग्री बोल रहे हैं वो गलत बोल रहे हैं। देखिए जरा, इलेक्ट्रिक फील्ड इस साइड है और एरिया इस साइड है, लेकिन हमने क्या पढ़ा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर के बीच में एंगल ढूंढना है मुझे। तो ये मेरे पास सरफेस है और ये हो गया इसी डायरेक्शन में सरफेस एरिया वेक्टर। तो यहां पर एंगल कितना हो गया, एंगल हो गया theta is equal to zero degree. लेकिन अगर मैं आपसे कहता हूं कि भाई मेरे पास ये सरफेस ऐसे है, इस तरीके से ऊपर की साइड, ऊपर साइड सरफेस है और इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, मुझे जरा एंगल बताओ, एंगल कितना हो गया फास्ट, थीटा is equal to, बताओ जरा, ऐसे है सरफेस, तो सरफेस पे एरिया वेक्टर कहां जाएगा, ऊपर की साइड, तो एरिया वेक्टर हो गया कुछ इस तरीके से सरफेस पे ऊपर की साइड, तो ये हो गया एरिया वेक्टर और ये इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर, तो theta is equal to ninety degree. बात समझ में आ रही है? इसी तरह से अगर एक सरफेस ये नीचे वाली है, एक सरफेस ऊपर है, एक सरफेस नीचे है, एक आसपास है, ठीक, तो यहां पर देखो इलेक्ट्रिक फील्ड तो इस साइड है, एरिया वेक्टर कहां जाएगा, नीचे, तो यहां पर भी कितना फिर नाइंटी डिग्री बनेगा। तो कहने का मतलब यह है कि भाई आपको बस एंगल संभाल लेना है, बाकी सारे काम हो ही जाएंगे। तो देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है इसको समझ लो। इस क्वेश्चन में यहां पर आपको बताया जा रहा है कि electric field component in the given figure are E X is equal to इतना, मतलब ये जो फिगर है इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी है, एक्स एक्सिस में, वाई एक्सिस में और जेड एक्सिस, तीन एक्सिस बताई हुई है। तो देखो कहा जा रहा है कि एक्स एक्सिस में इलेक्ट्रिक फील्ड है alpha into X to the power one by two, Y axis और जेड एक्सिस में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस तरह से दी जा रही है। अगर मैं थोड़ा सा, थोड़ा सा इसको, ठीक है, तो एक्स एक्सिस में इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी लिख लेते हैं, E is equal to alpha into X to the power one by two, जहां पे अल्फा की वैल्यू दी है 800 newton per coulomb into metre square, ऐसा हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है। और ये जो x है, आप इस x को पहचान लो कि जो x axis की बात कर रहा है, ये जो x है ये डिस्टेंस है, क्या है, डिस्टेंस है, ठीक ना। अभी आगे क्या दिया है, calculate the flux within the cube. आपको क्या करना है कि फ्लक्स निकालना है क्यूब से, कितना फ्लक्स कनेक्ट हो रहा है इस पूरे क्यूब से, and charge within the cube. इस, आ, इसके अंदर जो है ना इतना जो फ्लक्स बन रहा है इसके हिसाब से चार्ज है वो कितना हो सकता है, ये चीज आपको समझ के चलनी है या कैलकुलेट करना है। देखो बड़ी सिंपल सी बात है, क्यूब के पास छह सरफेस होती है। कितने सरफेस? छह सरफेस। अगर मैं इन सरफेसेस को मार्क करूं तो कुछ ऐसा हो जाएगा, दो सरफेस आसपास, दो सरफेस ऊपर नीचे, दो सरफेस इस तरह से। तो देखो ये इसको मैं नाम दे दिया, ये हो गई लेफ्ट सरफेस, इसको मैं नाम दे दिया, ये हो गई राइट सरफेस, बाकी सरफेस ऊपर नीचे और आगे पीछे हैं। चलिए तो अगर मैं देखूं कि x जो है पहली वाली सरफेस के लिए ओरिजिन से, ये देखो ये दिया a, तो पहली वाली सरफेस के लिए जो डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी a। दूसरी वाली सरफेस के लिए, क्योंकि देखो ये वैल्यू भी a है, ये वैल्यू भी a है, ये वैल्यू भी, तो क्यूब की जो साइड है वो a है, तो दूसरी वाली सरफेस के लिए कितनी हो जाएगी, यहां से अगर आप देखें ये भी a, ये भी a, तो दूसरी वाली सरफेस के लिए डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी 2a। ये बात आपको यहां पे अच्छे से ध्यान रखना है। चलिए हम आगे बढ़ेंगे। अब हमें क्या समझना है कि इन चारों, मतलब इन छह फेस से कितना कितना फ्लक्स लिंक होगा। तो देखिए अगर आप ये देखें कि इसके ऊपर वाला, इसके ऊपर वाले से और नीचे वाले से एंगल कितना बन रहा है 90। देखो फ्लक्स का फॉर्मूला होता है, आ, फ्लक्स का फॉर्मूला होता है E into S into cos theta. अगर थीटा 90 डिग्री है तो फ्लक्स हो जाएगा जीरो। तो आप ये पाएंगे कि अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया ना कि क्यूब में ऊपर नीचे वाली सरफेस और लेफ्ट वाला राइट वाली सरफेस, सॉरी आगे पीछे वाली सरफेस से फ्लक्स हो जाएगा जीरो, क्योंकि इन पे एंगल बन रहा है 90 डिग्री। जैसे कि अगर मैं ये वाली सरफेस को देखूं, क्यूब की छह सरफेस में ये वाली सरफेस को देखूं, तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो यहां पे है, इलेक्ट्रिक फील्ड यहां और एरिया वेक्टर बाहर की साइड, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड यहां, एरिया वेक्टर यहां, तो मतलब 90 डिग्री बन रहा है। तो आप देखेंगे कि भाई यहां पर समझो कि हियर ये चार सरफेस से फ्लक्स हो जाएगा, कैसा फ्लक्स हो जाएगा जीरो, क्योंकि इनको चारों के साथ एंगल कितना बन रहा है 90 डिग्री। तो आप यहां पे देखेंगे here flux will be will be non zero only through only through left and right surface, only through left and right surface of cube. तो कहा जा रहा है कि सिर्फ और सिर्फ लेफ्ट और राइट सरफेस से ही फ्लक्स कैसा होगा, नॉन जीरो, बाकी सबसे हो जाएगा जीरो। बात समझ में आई आपको? चलिए तो अभी आपको यह समझ लेना है इसमें कि सिर्फ लेफ्ट वाली सरफेस और राइट वाली सरफेस से फ्लक्स बन रहा है, तो मैं उसकी अब कैलकुलेशन कर लूंगा। तो मैं सबसे पहले निकालूंगा flux through left surface, left वाली। तो लेफ्ट वाली सरफेस की अगर हम बात करें तो फॉर्मूला क्या बनेगा, E into S into cos theta. तो अगर मैं लेफ्ट वाली सरफेस की बात करूं तो याद रखो ऐसे है क्यूब, क्यूब ऐसे है, ठीक, ये लेफ्ट सरफेस ये राइट सरफेस। तो एरिया वेक्टर दो तरह से बना सकता हूं, मैंने बताया था बोतल वाला एग्जांपल, एक तो एरिया वेक्टर सरफेस पे ऐसे जाएगा और एक ऐसे जाएगा, लेकिन क्यूब ऐसे है ना इस तरीके से, तो एरिया वेक्टर मैं इस साइड नहीं बता सकता क्योंकि ये इनवर्ड हो जाएगा क्यूब के अंदर की साइड। तो एरिया वेक्टर कैसे बताऊंगा, क्यूब के बाहर की साइड। तो यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ऐसे है, इलेक्ट्रिक फील्ड पहली वाले सरफेस के लिए बाहर की साइड है, तो मैं यहां पे ऐसे ड्रॉ करूंगा कि भाई देखो इसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे है इस डायरेक्शन में, और एरिया वेक्टर इस सरफेस पर कहां होगा, पीछे की साइड, क्योंकि अंदर की साइड नहीं बन सकता ना। तो पहली वाली सरफेस के लिए जो थीटा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 180 डिग्री। तो phi for left is equal to electric field की वैल्यू देखो अल्फा क्या होती है, अल्फा इंटू एक्स की पावर वन बाई टू, ये गिवन है, और कॉस 180 डिग्री। चलिए तो लेफ्ट वाली सरफेस के लिए ये हो जाएगा, अल्फा की वैल्यू देखो 800 दी हुई है। एक क्वेश्चन से सारे क्वेश्चन बनेंगे इसलिए अच्छे समझो इसको। अब देखो x की वैल्यू इस वाली सरफेस के लिए x कितना है, a, तो ये a की पावर वन बाई टू। नाउ अब इसके बाद ये तो हो गई इसकी वैल्यू, E की वैल्यू। अच्छा सरफेस एरिया की वैल्यू क्या है, सरफेस एरिया मतलब ये देखो ये आपके पास एक स्क्वायर शेप में है ना, मतलब क्यूब की एक सरफेस, देखो क्यूब, देखो ये क्यूब है और साइड की वैल्यू कितनी दी है, ए, लेंथ भी ए, ब्रेड्थ भी ए, सब कुछ है। तो यहां पर अगर हम लेफ्ट वाली सरफेस का एरिया निकालेंगे तो ए स्क्वायर आ जाएगा। नाउ तो अगर मैं लेफ्ट वाले का फ्लक्स निकालता हूं तो ये कुछ ऐसे हो जाएगा कि भाई देखना जरा कि 800 इंटू ये देखो, हाँ जी भाई 800 इंटू ए की पावर ये दो और ये आधा तो हो गया ढाई, और ढाई को हम लिखते हैं फाइव बाई टू। तो ये देखिए लेफ्ट वाले के लिए फ्लक्स इतना हो गया, अगर हम यूनिट बोले तो newton per coulomb into metre square, newton per coulomb into metre square. Cos 180 की वैल्यू माइनस वन होती है तो यहां पर माइनस लगाना ना भूलें, ये बहुत जरूरी है, ये माइनस लगाना है आपको। अभी हम बात करेंगे राइट वाली सरफेस के लिए, तो स्क्रीनशॉट वगैरह अच्छे से लेते चलो, बढ़िया से इसको नोट करो। राइट सरफेस की अगर हम बात करेंगे तो राइट वाली सरफेस के लिए सब कुछ सेम होने ही वाला है। देखो राइट सरफेस के लिए तो फॉर्मूला वही E into S into cos. इस बार देखो इस वाली सरफेस के लिए तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी इस साइड और एरिया वेक्टर भी इस साइड, तो यहां पे कितना बनेगा कॉस जीरो, ठीक, फाइव फॉर राइट ना। अभी देखिए जरा E की वैल्यू 800 इंटू ये देखो x की पावर वन बाई टू, तो ये वाली सरफेस के लिए x मतलब डिस्टेंस कितनी हो जाएगी 2a। तो देखना जरा क्या मैं इसको इसे लिख सकता हूं 2a की पावर वन बाई टू इंटू, चलिए देखो जरा ये तो हो गया electric field alpha into x की पावर वन बाई टू। बात बात समझ में आ रही है ना। अब इसके बाद s, s क्या है सरफेस एरिया, तो s की जगह लिख दिया ए स्क्वायर और cos जीरो की वैल्यू होती है वन, तो लिखने की जरूरत है नहीं। चलिए अभी देखो फाइव राइट सरफेस के लिए, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं 800 इंटू देखो 2 के ऊपर भी पावर वन बाई टू है, वन बाई टू पावर का मतलब होता है रूट टू, और ए के ऊपर भी पावर वन बाई टू है तो ए के ऊपर मैं रूट नहीं लगाया, ऐसे लिख दिया, और ये ए स्क्वायर। चलिए तो ये देखो फाइव फॉर राइट सरफेस, eight hundred into root two, और ए की पावर फिर से कितनी हो जाएगी, दो और आधा, ये हो गई ढाई, तो ढाई को मैं लिखता हूं फाइव बाय टू। चलिए, और ये हम इसको कर देंगे क्लोज, तो ये आ गया आपका प्लस में और ये आ गया माइनस में। अभी मुझे इससे ना नेट फ्लक्स निकालना है, क्योंकि बाकी चारों से तो जीरो हो गया। तो क्या करूंगा यहाँ पे, सिंपल सा काम कि देखो net flux phi is equal to, ये देखो राइट साइड पॉजिटिव है और लेफ्ट साइड नेगेटिव, तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी माइनस लगा दिया या प्लस कर देता हूं। हाँ, तो फाई इज इक्वल टू ये देखो कितना आया, इसका आया eight hundred root two right वाले का इंटू ए की पावर आ रहा था फाइव बाई टू। पावर को कैसे ओपन करना है ये भी बता दूंगा आपको। हाँ नाउ, और यहाँ पे एट हंड्रेड इंटू ए की पावर फाइव बाई टू। चलिए यहां पर एक चीज बता दूं आपको कि जो ए है ना, ए, इस ए की वैल्यू यहां पर आप देखेंगे तो गिवन है, कितनी है ए की value, zero point, zero point one metre. ठीक, चलिए तो यहां पर हम ये वैल्यू पुट कर देंगे, तो phi is equal to net flux जो है, ये देखो नेट फ्लक्स नहीं, 800 इंटू, चलो 800 तो कॉमन आ गया और ए की पावर फाइव बाई टू भी कॉमन आ गया। अंदर देखो, अंदर क्या बचा, रूट टू माइनस वन। चलिए तो phi is equal to 800 into A की वैल्यू अभी हमने क्या निकाली, 0.1 की पावर है फाइव बाई टू, रूट टू की वैल्यू वन पॉइंट, रूट टू की वैल्यू क्या होती है 1.414, ठीक, तो रूट टू माइनस वन करोगे तो ये आ जाएगा 0.414। ठीक, थोड़ी सी कैलकुलेशन बड़ी हो गई लेकिन इसको समझ लेते हैं कि 800, देखो मैं आपको सॉल्व करके बताऊं सॉल्व कैसे करते हैं। 0.1 किसी भी चीज की पावर जैसे ऐसे लगी है 0.1, इसको सॉल्व करवा देते हैं। अगर ऐसा लिखा हुआ है कि 0.1, बात समझना आराम से, बार बार आपको कैलकुलेशन जरूरत पड़ेगी। 0.1 की पावर फाइव बाई टू है तो हम क्या करते हैं, इसको ऐसे लिख लेते हैं कि 0.1 की पावर पहले वन बाई टू ओपन करेंगे और फिर पावर कर देंगे 5। तो पहले 0.1 की पावर वन बाई टू है ना, तो अगर मैं इसको ऐसे ओपन कर रहा हूं तो ये बचेगा 10 की पावर वन बाई टू और उसके बाद ये हो जाएगा 5। नाउ तो अगर मैं इसको ऐसे देखूं तो ये बचेगा one by root two, power one by two का मतलब क्या होता है, रूट टू, मतलब रूट। चलिए तो ये इसके ऊपर पावर लगा दो अभी 5। अभी क्या करेंगे, इसको 5 बार ओपन कर दो, तो root ten into root ten into one by root ten into one by root ten into one by root ten. तो देखो root ten into root ten ten, root ten ten ten. Now तो ये बन जाएगा आपका, ये हो जाएगा 0.1 का अगर आपने पावर फाइव बाई टू ओपन कर दी तो ये कुछ ऐसा आ गया वन अपॉन टेन और टेन हंड्रेड इंटू रूट टेन ऐसा बचेगा। अभी देखो वन अपॉन हंड्रेड और रूट टेन की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन सिक्स, तो अगर आप इसको ओपन करते हैं 0.1 की पावर फाइव बाई टू, तो ये आपका 316 आ जाता है, मतलब वन अपॉन थ्री हंड्रेड सिक्सटीन। बात समझ में आ रही है? चलिए, अगर आप वन में 316 का डिवाइड करेंगे तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, ये थोड़ी सी कैलकुलेशन बड़ी हो जाएगी। अब तो ये तो आप डिवाइड कर ही सकते हो ना, तो ये डिवाइड आप कर लेना, मैं यहाँ पे कर देता हूँ, तो ये हमारा आ जाएगा। चलिए, तो 800, अभी देखो ये आ गया वन अपॉन थ्री हंड्रेड सिक्सटीन, सॉल्व करके बता दिया ना आपको, बार बार प्रॉब्लम आती, और ये 0.414, अब तो आप कर ही सकते हैं। तो अगर मैं इसको पूरा सॉल्व कर दूं तो ये आपका ये निकल के आ जाएगा 800 इंटू zero point zero zero three one six into zero point four one four. चलिए, तो अगर मैं इन सब का इंटू कर दूं, into zero point four one four into eight hundred, चलिए 800, तो ये अप्रॉक्स आपके जो फाई जो है ये आपका निकल के आ गया 1.05 newton per coulomb into metre square. ठीक, ये फ्लक्स आ गया। अब आपको अगर चार्ज निकालना है तो चार्ज निकालने के लिए आखिरी इसमें यह भी पूछा है ना चार्ज, तो देखो फाई इज इक्वल टू होता है, फाई इज इक्वल टू होता है क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट, तो क्यू इज इक्वल टू हो जाएगा फाई इंटू एप्सिलॉन नॉट. तो फाई की वैल्यू अभी हमने क्या निकाल दी 1.05, और एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू होती है 8.85 into ten to the power minus twelve. ठीक, और यूनिट वही होती है newton square metre minus two coulomb plus two, newton metre square coulomb minus two, ये होती है one upon four by epsilon naught की। तो एप्सिलॉन नॉट की यूनिट हो जाती है newton minus one metre minus two coulomb plus two. ठीक है, चलिए, तो इस तरह से अगर आप यहाँ पे जो चार्ज वगैरह निकालेंगे तो ये अगर आप इसमें इंटू कर दें 1.05 में इंटू कर दें 8.85 का, तो ये आ जाएगा nine point three, nine point three into ten to the power minus twelve, और ये कूलाम में हो जाएगा। तो आप इसको Q is equal to nine point three, इसको पिको कूलाम भी बोल सकते हैं। क्लियर है? चलिए, तो इस आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, बस आपको एंगल वगैरह चेक कर लेना है कौन सी सरफेस के साथ कितना एंगल बन रहा है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में जरूर आया होगा। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, टेलीग्राम चैनल पर ये पीडीएफ मैं सेंड कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो सिर्फ इतना काम करना है आपको, या तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी होगी उससे डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, या फिर एक काम करो कि टेलीग्राम पर जाकर के सर्च कर लो Abhishek Sahu Sir Physics. ठीक, और हाँ, मुझे कंट्रीब्यूट अगर करना चाहते हो, चाहते हो कि ये वीडियो में डाली गई जो मेहनत है वो थोड़ी सी आगे तक बढ़ पाए, तो इन वीडियोस को कम से कम अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से दबा के शेयर करो, ताकि आपके शेयर करने से मुझे पता पड़ेगा कि कम से कम आप पर कुछ इंपैक्ट इन वीडियोस का हो पा रहा है। सो, इस वीडियो के लिए तब तक इतना, इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, thanks a lot, see you again in the next video, thank you guys.